Everyone, welcome and welcome back to my channel. My name is Nilofar and you are watching me on Nilofar's Review Tube. तो फ्रेंड्स देख सकते हो मैं कर रही हूँ कोम्बिंग और मेरा एक भी hair fall नहीं है। पहले ऐसा था कि मुझे बहुत ज़्यादा hair fall था और मैं कोम करते टाइम इतने ज़्यादा मेरे हेयर आते थे, बट अभी ऐसा नहीं है। मैंने अभी एक इंस्टेंट हेयर पैक लगाया था और आप देख सकते हो उसका रिज़ल्ट कि मेरे बाल काफ़ी अच्छे हो गए हैं और मैंने अभी कोई भी शैम्पू कंडीशनिंग नहीं की है, सिर्फ उस हेयर पैक को निकाला है और आप देख सकते हो hair fall पूरी तरह से चला गया है। तो आप ये देख सकते हो ये मैंने लिए लगा रखा है हेयर पैक और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव हेयर पैक है। सारी नेचुरल चीज़ें हैं, जो भी इंग्रेडिएंट है वो नेचुरल हैं और आपके घर पे मिल जाएंगे ईज़िली। तो आपको फ़र्स्ट यूज़ में ही पता चल जाएगा कि आपके hair fall कम हो गए हैं और थंबनेल में देख ही लिया होगा कि मैं आज यही हेयर पैक शेयर करने वाली हूँ। तो देखते हैं अभी क्या है इसमें, इंग्रेडिएंट क्या है वो मैं आपको आगे बताऊंगी और किस तरह से आपको इसे अप्लाई करना है। आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा थिक सा पेस्ट है ये और ट्रस्ट मी ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि इससे आपका hair fall जाएगा ही जाएगा और सारी हेल्दी चीज़ें हैं, कोई भी आर्टिफिशियल या कुछ उस टाइप का नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो देख सकते हैं ये fenugreek सीड है, एक चम्मच मैंने ली थी अपने बालों के अकॉर्डिंग और इसको मैंने ओवरनाइट सोक किया है। आप देख सकते हो बहुत अच्छे से सोक हो चुकी है ये और इसका हम मैं अब बनाऊंगी एक थिक सा पेस्ट। और जैसे आपको पता होगा fenugreek सीड या मेथी सीड बालों के लिए बहुत ही अच्छी होती है, बाल इससे हेल्दी होते हैं और मीन्स जो इसका मेन काम है वो ये है कि hair fall को बहुत तेज़ी से रोक देता है। मीन्स फर्स्ट यूज़ में ही आपको लगेगा कि आपके hair fall 75% कम हो गए हैं। तो अगर आप रेगुलर यूज़ करते हो तो आपका hair fall पूरी तरह से ठीक हो जाता है और फिर hair fall नहीं होता। तो आप देख सकते हैं मैंने ये अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग ली है एक चम्मच, आपके जैसे भी थिकनेस हो या लेंथ हो उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं। फिर इसको मैंने मिक्सर में इस तरह से एक पेस्ट बना लिया है और जो पानी था मैंने उसी पानी में इसको मीन्स ग्राइंड किया है, उस पानी को फेंकना नहीं है। तो देख सकते हो उसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, एक स्मूथ सा पेस्ट बन गया है। और इसमें अब मैं मिलाने जा रही हूँ ये खादी का मेरे पास एलोवेरा जेल था। आपके पास अगर ओरिजिनल जेल हो मीन्स एलोवेरा का या आप नेचुरल ऑर्गेनिक यूज़ कर सकते हो तो आप कर सकते हो वो। तो देखिए मैं एक स्पून ले रही हूँ क्योंकि एलोवेरा भी बालों के लिए काफ़ी अच्छा है और इससे हेयर्स पे चमक आती है और हेयर मजबूत भी होते हैं। तो इस तरह से मैं इसको मिक्स कर लूँगी। कोई भी बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है कि ये भी डाल लो वो भी डाल लो, ऐसा कुछ नहीं है। बस कुछ चीज़ें हैं जो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं और आपको ईज़िली मिल जाती हैं अपने घर पे। तो देख लीजिए मैं अब आप इसमें ऐड करोगे जो भी हेयर ऑयल अपने हेयर पे लगाते हो वीकली या डेली या जैसे भी जो भी हेयर ऑयल लगाते हो, तो मैं यहाँ पर केश किंग लगाती हूँ तो मैं वही एक स्पून इसमें ऐड करूँगी। ये देख लीजिए मैंने वन स्पून ऑयल लिया है जिससे कि बाल ज़्यादा ड्राई ना हो, क्योंकि कोई भी हेयर पैक लगाते हैं तो पॉसिबिलिटीज़ होती है कि हेयर ड्राई हो सकते हैं, बट मेथी में बहुत ज़्यादा कह सकते हैं ना, थोड़ा सा चिकनाई होती है, मीन्स वो जो उसका फैट सा होता है उससे बाल ड्राई नहीं होते, लेकिन फिर भी हम इसमें एक, एक चम्मच हेयर ऑयल मिला सकते हैं। हेयर ऑयल आप कोई भी अपनी पसंद का मिला सकते हो, आप इसमें नारियल का तेल भी मिला सकते हो। तो अब देखिए इस तरह से मैं अपने हेयर पे इसको अप्लाई कर रही हूँ। आपको पहले अपने कपड़े चेंज कर लेने हैं और कुछ भी मीन्स क्योंकि पॉसिबिलिटीज़ है कि ये थोड़ा सा गिरता भी है कपड़ों पे, तो इसीलिए मैंने थिक पेस्ट बनाया है। अब आप इसको आप ब्रश की हेल्प से या अपने हैंड की हेल्प से लगा सकते हो। मैं इसको अपने हैंड की और फिंगर की हेल्प से ही लगाती हूँ क्योंकि बहुत ईजिली और बहुत अच्छे से स्प्रेड हो जाता है और अच्छे से जड़ों पे लग जाता है। ये देखिए ब्रश से उतना अच्छे से नहीं लग पाता, इसलिए मैं इसको हैंड से ही लगा रही हूँ और इससे गिरता भी नहीं है। तो आप भी ऐसे लगा सकते हो बीच से पार्टिंग कर करके। आपको मैं एक एग्जांपल दे दे रही हूँ, इस तरह से पार्टिंग कर करके आप लगा सकते हो, कोम से पार्टिंग कर सकते हो और इसको जड़ों में भी लगाना है और हेयर्स पे भी लगाना है। तो इस तरह से देखिए मैं लगा रही हूँ और इसको इस आराम से लगा के टू आवर्स तक रखना है, मीन्स ये सूख जाए तब तक के लिए, बहुत ज़्यादा टाइम के लिए भी नहीं रखना है। टू आवर्स रखोगे उसके बाद वॉश कर लो और वॉश करने के लिए आपको कोई भी शैम्पू या कंडीशनर की ज़रूरत नहीं है। जब आप वॉश करोगे तो आपको सिर्फ इसको निकालना है और इसको निकालने के बाद बाल खुद बहुत ही स्मूथ से हो जाते हैं। आप उसके बाद इसको निकाल दो, उस दिन आप इस पर हेयर ऑयल, बालों पे हेयर ऑयल करो, ऑयलिंग करो और दूसरे दिन आप जो भी कंडीशनर या शैम्पू यूज़ करते हो वो यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह देखिए मैं इसको लगाती जा रही हूँ, बहुत ही ईजिली लग रहा है। थोड़ा बहुत आपके कपड़ों पे या फेस पे आ सकता है, उसको साफ़ कर लेना। और एक चीज़ मैं ये बता देती हूँ कि बहुत से लोग कहते हैं कि मेथी लगाने से बाल वाइट हो जाते हैं, तो ये एक मिथ है। अगर आपको भी ऐसा लगता है तो आप ऐसा मत सोचिए, मेथी से बाल मजबूत होते हैं, मेथी गर्म होती है, अभी विंटर सीज़न है तो आप इसको ईज़िली लगा सकते हो और बालों को बहुत मजबूत भी कर देती है। इस तरह से पूरे हेयर पे लगा के आपको नॉट बना लेनी है और देखिए अब ये कहीं से ना गिर रहा है और ना ही कुछ आपके मेस करेगा, ये अच्छे से लग गया है। और इसको दो घंटे बाद आप मीन्स पानी से निकाल सकते हो, ओनली वाटर से। तो आप देख सकते हो आफ्टर वॉशिंग के बाद ये बाल हेयर है मेरे और मैंने ड्राई कर लिए हैं। तो देख सकते हो मेरे हेयर काफ़ी वेवी हैं, तो उसके अकॉर्डिंग ये काफ़ी अच्छे मैनेजेबल हो गए हैं। और देख सकते हो आप कोम्बिंग करने पे एक भी hair fall नहीं है, कुछ भी हेयर्स नहीं आ रहे हैं कोम में और बहुत ही अच्छे स्मूथ से हो गए हैं। और जब मैं इस पर अभी शैम्पू और कंडीशनिंग करूँगी दूसरे दिन तो ये और अच्छे हो जाएंगे। तो आज का वीडियो आपको कैसे लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, जो न्यू हो वो सब्सक्राइब कर ले चैनल को और टेक केयर।